Hey English learners, welcome back to exam Gurukool. इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं एक ब्यूटीफुल एक्सप्रेशन जो स्टार्ट होने वाला है HAVING से। अब ये HAVING से स्टार्ट होगा तो हम कह सकते हैं कि ये perfect participle भी है, क्योंकि इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। अब जब ये एक्टिव का काम करेगा तो HAVING के साथ V3 यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि perfect participle है। जब ये पैसिव की तरह काम करता है तो having been और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्लियर है? इससे ज़्यादा ग्रामर में डूबने की ज़रूरत नहीं है। बस अब ये समझिए कि हम इसे किस सिचुएशन में इस्तेमाल करेंगे। तो सेंटेंस है, जल्दबाजी में लिखे जाने के कारण इस पुस्तक में बहुत सारी त्रुटियाँ हैं। जल्दबाजी में लिखे जाने के कारण, इस फ्रेज को हम बनाएंगे HAVING से। Having been written in haste, the book has a lot of errors. Action book ने नहीं किया है, बुक को लिखा गया है, इसलिए पैसिव में बना है। दूसरा सेंटेंस देखिए, आराम से लिखे जाने के कारण इस पुस्तक में कोई त्रुटि नहीं है, यानी कि ये पुस्तक बहुत आराम से लिखी गई है, इसलिए कोई गलती नहीं है। Having been written in a relaxed manner, the book doesn't have any error. इसी तरीके से आप देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस, जल्दबाजी में लिखे जाने के कारण आपका उत्तर गलत है। अब जल्दबाजी के लिए आप इन हेस्ट या इन हरी दोनों में से कुछ भी लगा सकते हैं। Having been written in hurry, your answer is incorrect. जल्दबाजी में क्या लिखा गया है? आपका आंसर, आंसर लिखा गया है, इसलिए इसको पैसिव में बनाया गया है। जल्दबाजी में लिखे जाने के कारण आपकी लिखावट अस्पष्ट है, यानी कि आपकी हैंडराइटिंग समझ नहीं आ रही। Having been written in haste, your handwriting is illegible. Illegible जो लिखा हुआ पढ़ ना सके, जो क्लियर ना हो। उज्जैन में रहने के कारण मैं इस शहर को अच्छी तरह से जानता हूँ। उज्जैन में रहा हूँ, इसलिए मैं इस शहर से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। Having lived in Ujjain, I know the city well. क्योंकि मैं रहा हूँ उज्जैन में, मैंने एक्शन किया है, इसलिए ये एक्टिव में बना है, having lived in Ujjain. इस शहर के लिए, क्योंकि हम इसको एक स्पेसिफिक शहर की बात कर रहे हैं, तो द सिटी यानी कि आर्टिकल यूज़ कर सकते हैं या दिस सिटी भी आप यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही सही हैं। अब इसी को मैंने नेगेटिव बनाया, कभी उज्जैन में ना रहने के कारण मैं इस शहर को अच्छी तरह से नहीं जानता। कभी नहीं के लिए यूज़ कर दीजिए never. Having never been to Ujjain, I don't know the city well.
गलत पता लिखे होने के कारण पत्र कभी उसके पास पहुंचा ही नहीं। पता गलत लिखा था, इस वजह से पत्र कभी पहुंचा ही नहीं। Having been wrongly addressed the letter never reached her. Letter पर गलत पत्र लिखा हुआ था, ये ये सेंस आ रहा है, इसलिए इसको पैसिव में कन्वर्ट कर दिया गया है। पहले भी उस स्थिति में फंसने के कारण वह जानता था कि वास्तव में उसे क्या करना है। कहने का मतलब है एक सिचुएशन है जिसे वो पहले भी फेस कर चुका है, तो उसे पता है कि कैसे निपटना है। पहले भी उस स्थिति में फंसने के कारण, यानी कि having been caught in that situation before, he knew exactly what to do. इसी सेंटेंस को आप नेगेटिव कर देते हैं कि पहले कभी ऐसी स्थिति में ना होने के कारण उसे नहीं पता था कि वास्तव में उसे क्या करना है, यानी पहले कभी ना होने के कारण। तो हैविंग नेवर बीन यहाँ पर यूज़ कीजिए, having never been caught in such a situation before, he didn't know exactly what to do. Having never been caught in such a situation before, he didn't know exactly what to do. उसे पहले देखने की वजह से मैं उसे तुरंत पहचान गया, यानी मैंने उसे पहले भी देखा है इसलिए मैं एकदम पहचान गया। तो having seen him before, I knew him at once. एक और सेंटेंस लेते हैं इसी तरीके का। उस लड़की को पहले देखने की वजह से मैं उसे पहचान गया, यानी उस लड़की से मैं पहले मिल चुका हूँ या पहले मैंने उसे देख रखा है इसलिए मैंने उसे पहचान लिया। तो having seen that girl before, I recognised her. Having seen that girl before, I recognised her. अब इसी सेंटेंस को अगर हमें नेगेटिव करना है, उसे पहले नहीं देखने के कारण मैं उसे पहचान नहीं पाया। अब यहाँ पर कभी नहीं तो है नहीं, केवल नहीं दे रखा है, तो ये नॉट सबसे पहले आ जाएगा, यानी कि not having seen him before, I will not be able to recognise him. मैं उसे पहचान नहीं पाऊंगा। I will not be able to recognise him. पहले भी मंदिर जाने के कारण मुझे रास्ता पता है, यानी कि मैं मंदिर पहले भी हो आया हूँ इसलिए रास्ता जानता हूँ। तो having been to the temple, I know the way. इसी तरीके से और sentences बनाकर आप प्रैक्टिस कीजिए। उस कॉलेज से स्नातक होने के कारण मैं कैंपस को अच्छी तरह से जानता हूँ। स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन कंप्लीट करना। सेंटेंस बनाइए, Having been graduated from that college, I know the campus well.
तो देख रहे हैं आप कि ये एक्सप्रेशन HAVING का पूरा फ्रेज किस तरीके से काम कर रहा है और कैसे आपके एक लंबे से सेंटेंस को बनाने में हेल्प कर रहा है। अब देखिए नेक्स्ट सेंटेंस, उस दुकान पर पहले भी जाने की वजह से मैं मालिक को अच्छी तरह से जानता हूँ, यानी मैं उस शॉप पर पहले भी हो आया हूँ। Having been to the shop before, I know the owner well. That's all guys, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने एक HAVING के एक्सप्रेशन को यूज़ किया है और कई तरीके के sentences बनाए हैं। एक बड़े sentences को बनाना हमने आसानी से सीखा है। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो do like, share, comment and subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon to get notifications of new videos. Thanks for watching the video. जय हिंद।